Hello friend, आप देख रहे हो Hamara channel Grow Books. तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है The creative habit. इसका मतलब क्रिएटिव प्रोफेशन में आने वाली मुश्किलों से सामना करना सीखें। इनका लेखक का नाम है Twyla Tharp. तो चलिए बुक को आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। World famous choreographer Twyla Tharp ने Twyla Tharp ने 2003 में आई अपनी किताब The creative habit के जरिए हमसे अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस को शेयर किया है। अपने क्रिएटिव प्रोफेशन में उन्हें कौन-कौन सी मुश्किलें आई, उनका सामना उन्होंने कैसे किया और ऐसी कौन सी आदतें हैं जो उनकी क्रिएटिविटी को ज़िंदा रखती है। इन सारे सवालों के जवाब आपको इस किताब में मिल जाएंगे। इसे पढ़कर आप भी अपनी आदतों में थोड़ा फेरबदल करके अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ा सकते हैं और अपनी मंजिल हासिल कर सकते हैं। यह बुक किसके लिए है? ऐसे आर्टिस्ट जो अपनी परफॉर्मेंस और बेहतर करना चाहते हैं, जो लोग अपने काम में क्रिएटिविटी क्रिएटिविटी लाना चाहते हैं, जो लोग किसी बड़े प्रोजेक्ट को हैंडल करना सीखना चाहते हैं। अध्याय नंबर एक, अपने आप को जाने कि आप में ऐसा क्या खास है जो आपको अपनी मंजिल तक पहुंचा सकती है। मोजार्ट का नाम तो आपने सुना ही होगा। वो यकीनन एक बेहतरीन कंपोजर थे, लेकिन वो इस मुकाम तक किसी लक की वजह से किसी लक की वजह से नहीं बल्कि अपनी मेहनत और लगन से पहुंचे थे। वो कंपोटिजस कंपोटिज कंपोजिशन की इतनी प्रैक्टिस करते थे, उनकी उंगलियां टेढ़ी हो गई थी। क्रिएटिविटी असल में ऐसी ही होती है, कोई भी रातों रात फेमस नहीं हो जाता, बल्कि उनके ऊपर मेहनत करनी पड़ती है, अपने रूटीन में डिसिप्लिन लाना पड़ता है। क्रिएटिविटी भी मसल्स के जैसी है, आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे वो उतना बढ़ेगी। एक बार आपने इस बात को समझ लिया तो आपको अपना टैलेंट दुनिया के सामने लाने से कोई नहीं रोक सकता। इस किताब के अध्याय आपको सिखाएगा कि कैसे आप अपने रेगुलर प्रैक्टिस और डिसिप्लिन से अपनी स्किल्स को बढ़ा सकते हैं। डिसिप्लिन से आपका रूटीन बनता है और यही रूटीन एक दिन आपकी क्रिएटिव आदत में बदल जाएगा। हम सब में कुछ ना कुछ खास ज़रूर होता है, इसलिए अपनी मंजिल तक पहुंचने का रास्ता चुनने से पहले अपने अंदर छुपी खासियत को ढूंढें। यही खासियत हमारी क्रिएटिव आइडेंटिटी बनती है और हम अपने पैशन को समझ पाते हैं। हम खुद को जितना ज़्यादा जानेंगे, आप अपनी कमजोरियों और ताकतों को उतना ज़्यादा समझ पाएंगे। पहला सवाल है कि आप अपने क्रिएटिव आइडेंटिटी तक कैसे पहुँचे।
आप अपने एक्सपीरियंस, अपने फीलिंग्स और अपने सपनों को एक कागज़ पर लिखने की कोशिश करें। आपको अपने लिखने के अंदाज में ही समझ में आ जाएगा कि आपकी क्रिएटिव आइडेंटिटी क्या है। जैसे लेखिका ने एक सेशन में अपने एक आर्ट स्टूडेंट से पूछा कि अगर उसे डांस को किसी रंग के ज़रिए बताना हो तो वो कैसे बताएगा। काफ़ी देर तक इधर उधर बात करने के बाद वो बोला कि डांस उसे एक ट्रांसपेरेंट नीले आसमान जैसा लगता है। इससे यह साफ होता है कि वो पेंटिंग से ज़्यादा लिखने में माहिर है, क्योंकि उसे शब्दों का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल आता है। इसी तरह आप भी अपनी बातों और रोज़मर्रा के कामों पर गौर करके अपनी क्रिएटिव आइडेंटिटी को पहचान सकते हैं। अगर आप ये पहचान सके कि आप किस काम के लिए बने हैं तो सक्सेस को हासिल तो सक्सेस को हासिल करना आपके लिए आसान हो जाएगा। खुद से सवाल करें कि वो कौन सा काम है जिसे आप एक अलग अंदाज से कर सकते हैं, जैसा कोई और नहीं कर पाता। अगर आप अपनी पहचान और अपनी टैलेंट के साथ कंफर्टेबल हैं तो आपके लिए काम करना आसान और मज़ेदार हो जाता है। आगे आने वाले अध्याय से हम जानेंगे कि क्रिएटिविटी की नींव कैसे रखी जाए। अपनी स्किल्स को शार्प करने के लिए अपने डेली रूटीन में डिसिप्लिन लाएँ। किसी भी नए प्रोजेक्ट को शुरू करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। अगर आप इसे आसान बनाना चाहते हैं तो आपको इसे अपने डेली रूटीन में शामिल करना होगा। अपने डेली रूटीन में किसी भी नई चीज़ को शामिल करने के लिए कमिटमेंट की ज़रूरत होती है। अगर हम लगातार उस काम को करने में कामयाब हो गए तो देखते ही देखते वो हमारी आदत बन जाएगी और उसे करने के लिए फिर हमें अलग से सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हमारा काम हमारी आदत बन गया तो वो हमारी कंफर्ट जोन का हिस्सा हो जाएगा और उसे लेकर हम कॉन्फिडेंट फील करेंगे। जैसे लेखिका अपने प्रोफेसर प्रोफेशनल में फिट रहने के लिए मॉर्निंग काफ़ी बाद जिम जाती है। कई बड़े म्यूजिशियन और कंपोजर अपनी सुबह की शुरुआत अपने इंस्ट्रूमेंट को बजाकर या लिख कर करते हैं। इन छोटी छोटी बातों से हमारी क्रिएटिविटी पर बहुत बड़ा बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। ऐसी एक और आदत है जो हमें बड़े कामयाब, बड़े काम आएगी और वो हमेशा अपनी क्रिएटिव आइडेंटिटी से जोड़ कर रखेगी। वो ये है कि हमें अपने काम से जुड़ी कोई भी छोटी से छोटी चीज़ हमेशा अपने साथ रखें। ये चीज़ कुछ भी हो सकती है, एक पेन, आपका कैमरा या टेप रिकॉर्डर। ये सब इसलिए क्योंकि ये आपको याद दिलाता रहेगा कि आप क्या हैं। अगली अच्छी आदत यह है कि जब भी अपने काम को लेकर आपको घबराहट महसूस हो तो आपके मन में उठने वाले सवालों के जवाब तुरंत दें और मन मन को शांत करें। जैसे अगर आपके मन में डर है कि लोग मुझे पर हंसेंगे तो खुद से कहें, हाँ वो लोग नहीं हंसेंगे जो सच में मेरी इज्जत करते हैं। अगर मन में आ रहा है कि ये काम तो पहले भी हो चुका है तो कहे कि तो क्या हुआ, शेक्सपियर भी सौ परसेंट ओरिजिनल नहीं थे। ये काम मुझसे उतना अच्छा से नहीं हो ये काम मुझसे उतना अच्छा नहीं हुआ जैसे मैंने सोचा था, तो कहे गलतियाँ सभी से हो जाती है।
कहने का मतलब बस इतना है कि जो भी आपका डर है उसका सामना तुरंत करें ताकि वो डर आपके कॉन्फिडेंस को नुकसान ना पहुंचा पाए। अपनी इमेज इमेजिनेशन और वोकैबुलरी को बढ़ाने के लिए अपनी मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करें, क्योंकि जब भी आप किसी ग्रुप में काम करते हैं और आपको हर वो छोटी बात याद रहती है जिस पर किसी और का ध्यान न गया हो, तो उसे ग्रुप में आपकी इजाज़त इज्जत बढ़े बढ़ती है। अपनी मेमोरी बढ़ाने के लिए आप अपने काम से जुड़ी बातों को मन ही मन में रिपीट कर, करते रहें। धीरे धीरे सब आपकी मेमोरी में फिट हो जाएगा। जैसे लेखिका अपने रिहर्सल के दौरान अपने गाने के नोट्स, फीडबैक और पॉसिबल चेंज को बिना लिखे अपने मन में याद रखने की कोशिश करती थी। आप भी अपनी मेमोरी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें और चीज़ों को याद रखने की कोशिश करें। क्या पता कब कौन सी बात आपके सामने आ जाए। नए प्रोजेक्ट की शुरुआत आप एक बॉक्स के साथ करें। अब आप सोच रहे होंगे कि एक बॉक्स की किसी नए क्रिएटिव प्रोजेक्ट से क्या लेना देना हो सकता है। आइए देखते हैं। जब आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करते हैं या किसी नए आइडिया पर काम करना शुरू करते हैं तो आपके दिमाग में बहुत सी बातें आती है या आप अपने आसपास से बहुत सी चीज़ें कलेक्ट करते हैं जो कहीं ना कहीं आपके प्रोजेक्ट से जुड़ी होती है। लेकिन अगर आप इन चीज़ों को संभाल कर नहीं रखेंगे तो आपको लिए दोबारा उन्हें ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अपने नए आइडियाज़ के लिए एक नया बॉक्स बनाइए। हाँ, ये ज़रूरी नहीं है कि आप एक बॉक्स ही ले लें। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कोई भी ऑर्गेनाइजिंग टूल ले सकते हैं, चाहे वो आपकी अलमारी हो, कोई बॉक्स हो, कोई नोटबुक या आपके कंप्यूटर का एक फोल्डर। बस करना यह है कि आपके आइडिया से लेकर इस उसके इंस्पिरेशन और उससे जुड़ी जो भी चीज़ें आपको मिलती है वो सब उसमें रखते जाए, ताकि जब आपका ध्यान अपने आइडिया से भटक जाए तो आप अपने बॉक्स को देखकर दोबारा अपना फोकस बना पाए। यह बॉक्स ऐसा है जो एक जर्नलिस्ट का रिसर्च फोल्डर जो वो अपनी स्टोरी लिखने से पहले बनाता है। जैसे महान कवि हरिवंश राय बच्चन अपने हर आइडियाज़ को एक नोटबुक में लिखते थे, फिर उसमें थोड़ा सुधार करके दूसरी नोटबुक में और फिर फाइनल कविता की तीसरी नोटबुक में। उनकी इसी आदत ने उन्हें एक महान कवि बना दिया। आपकी आदतें और आपका रूटीन आपके क्रिएटिव वर्क की नींव है। आइए सब कुछ ऐसे इंस्पिरेंस इंस्पायरिंग बात कर कर लेते हैं जो आपको एनर्जी से भर देगी। अध्याय नंबर तीन, छोटे छोटे आइडियाज़ को तब तक ढूंढते रहे जब तक कि आपको कुछ इंस्पायरिंग ना मिल जाए। अपने प्रोजेक्ट बॉक्स में रखने के लिए कुछ ढूंढते वक्त आप ऐसा फील करेंगे जैसे आप किसी लॉटरी की उम्मीद में हो। आपको ये भी नहीं पता कि आप असल में ढूंढ क्या रहे हैं और आप ये भी नहीं जानते कि आपको क्या मिलेगा। इसलिए बस इतना ही ज़रूरी है कि आप ढूंढते रहे, क्या पता किस्मत ने आपके लिए कुछ मज़ेदार रखा हो।
मज़े की बात तो यह है कि आप अपने आसपास की किसी भी और किसी भी चीज़ में कुछ भी ढूंढ सकते हैं। क्या पता कौन आपको सही रास्ता दिखा दे। नई नई चीज़ें करके देखें और तब तक करके देखें जब तक कि आपको कुछ मज़ेदार नहीं मिल जाता। जैसे एक लेखक नई लाइन लिखकर मिटाता रहता है जब तक उसे एक स्टिक लाइन नहीं मिलती, या एक कोरियोग्राफर जब तक न्यू मूव्स ट्राई करता है जब तक एक अच्छा डांस स्टेप ना बन जाए। क्या होगा, कैसे होगा, सबको पसंद आएगा कि नहीं, इन सब की चिंता क्यों किए बिना आप बस आप अपने मन की सुनते जाए। रोज़ अपने काम से जुड़े आर्टिकल पढ़े, लोगों की बातें सुने, कभी समय निकालकर फील्ड ट्रिप पर जाए, कभी नेचर को निहारे, यानी आप कहीं से भी कुछ ढूंढ सकते हैं, बस आपको चीज़ों को अपने आइडियाज़ के साथ जोड़कर देखना है। एक और ज़रूरी बात यह है कि हर आइडिया आपके बॉक्स में नहीं जाएगा। आपको ये देखना होगा कि कौन से आइडिया ऐसे हैं जिनसे और कई नए आइडियाज़ का जन्म हो सकता है, उसे बॉक्स में डालें और जो आपके काम के नहीं हैं उन्हें छोड़ दें। आइडियाज़ को ढूंढते हुए आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि बाहर आपको केवल छोटे-छोटे आइडियाज़ ही मिलेंगे, उसे अपनी मेहनत और स्किल से अपने बेस्ट वर्क में बदलने की जिम्मेदारी तो आपकी है। खुद पर कंट्रोल रखें और खुद खुले दिल से प्लानिंग करें। ऑर्गेनाइजेशन और प्रॉपर प्लानिंग क्रिएटिव लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा प्लानिंग थोड़ी ख़तरनाक भी हो सकती है। अगर आप अपने नए प्रोजेक्ट के लिए अच्छे माहौल का इंतज़ार करते हुए प्लानिंग ही करते रह गए तो हो सकता है कि आप स्टार्टिंग लाइन पर ही खड़े रह जाए। कभी-कभी क्रिएटिविटी के लिए आपने जो प्लान किया था उसे छोड़कर जो सामने उससे डील करना पड़ता है। अगर आपके एक ही चीज़ को पकड़ कर बैठ गए तो अपना काम कभी नहीं ख़त्म कर पाएंगे। जैसे लेखा एक बार एक कंपोजर के लिए द हॉलीवुड किस नाम का एक डिश पीस तैयार करने का प्लान किया। करीब छः हफ्तों की मेहनत के बाद उन्होंने एहसास हुआ कि उस प्रोजेक्ट का कुछ नहीं हो पा रहा था, तो उन्होंने इस आइडिया को छोड़कर अगले पर काम करना शुरू कर दिया। जब तक आप पुरानी चीज़ों को जाने नहीं देंगे तब तक आप नई शुरुआत नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब पुराना आइडियाज दिमाग से जाएगा तभी तो नया आइडिया आएगा। क्रिएटिविटी के बारे में एक बहुत मज़ेदार बात है कि आपके पास और रिसोर्सर जितने कम हो उतने ही नया इनोवेटिव आइडिया निकल कर आता है। जैसे अगर एक लेखक के सर पर प्रोजेक्ट कंप्लीशन की डेडलाइन लटक रही है तो वो कम से कम समय में बेहतर काम कर सकता है। वहीं दूसरी ओर अगर कोई डेडलाइन नहीं हो तो बहुत अच्छा लिखने की चाह में वो अपना आर्टिकल कभी ख़त्म ही नहीं कर पाएगा। ऐसा ही कुछ लेखक की लाइफ में भी हुआ था। उन्नीस सौ पैंसठ के दौर में जब उन्होंने अपना करियर शुरू किया था तब अपना पहला डांस उन्होंने बिना पैसे, बिना स्टेज और बिना किसी अच्छा लोकेशन के किया था। डांस वो डांस इतना कमाल का था कि वो उनकी सफलता की पहली और सबसे मजबूत सीढ़ी साबित हुई।
अगर आपका इरादा मजबूत और आपके अंदर कुछ पाने के जिद हो तो आपकी क्रिएटिव प्रॉब्लम का जवाब आपके पास खुद ब खुद चलकर आ जाता है। जैसे गुड ईयर टायर के फाउंडर्स चार्ल्स गुड ईयर के साथ हुआ था। अठारह सौ उनतालीस में अपने सालों के एक्सपेरिमेंट के बाद गुड ईयर के हाथों अचानक एक दिन गोंद और सल्फर का डब्बा स्टोव पर गिरा गया और वहीं से उन्हें वेल्कनाइज्ड टायर का आइडिया मिला। लेकिन अपनी जीत के रास्ते पर चलते समय आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि कहीं आप किसी डेड एंड पर न पहुंच जाए, यानी आपके पास हमेशा एक प्लान बी भी होना चाहिए। जैसे अगर एक नॉवल नहीं पूरी कर पा रहे हैं तो उसे शॉर्ट स्टोरी बना दें, या फिर अगर आप लिखते लिखते किसी कैरेक्टर में ज़्यादा ही खो गए हैं तो पेज काउंट से न डरे, उस स्टोरी को नोवेल बना दे। तो बस कुछ क्रिएटिव करने के जिद पर अड़े रहे, लेकिन अपने दिल और दिमाग को हमेशा नए बदलाव के लिए खुला रखें। अध्याय नंबर चार, अपने प्रोजेक्ट का बेस बनाने के बाद आप अपनी स्किल्स पर काम करें। जब आपने अपने आइडियाज़ को ढूंढ निकाला और उसे पूरी रिसर्च करके तैयारी कर ली तो समझिए कि आपके प्रोजेक्ट का बेस तैयार हो गया। आपके प्रोजेक्ट का बेस यानी वो कहानी यानी वो कहानी जो आपने दर्शकों को सुनाना चाहते हैं। ये उस इंस्पिरेशन की तरह है जो आपकी सही ट्रैक पर रखेगी और आपका ध्यान इधर उधर नहीं भटकने देगी। जैसे टाइटैनिक फिल्म का बेस टाइटैनिक जहाज़ था, लेकिन उसका मैसेज था सच्चा प्यार। इसी तरह आपके प्रोजेक्ट का बेस और आपकी कहानी की असल मैसेज दोनों भी दोनों अलग भी हो सकते हैं। सीधी भाषा में कहें तो आपका बेस यानी वो चीज़ जिसके इर्द गिर्द आपका सारा काम घूमेगा। अपना बेस तैयार करने के बाद सीधा अपने काम की बारीकियों में ना घुस जाए, उससे पहले ये देख ले कि अपने काम को पूरा करने के लिए आपको कौन-कौन से स्किल की ज़रूरत पड़ेगी। बिना सही स्किल के आप अपना काम अच्छे से पूरा नहीं कर पाएंगे। जाहिर सी बात है कि आपके पास जितने ज़्यादा स्किल होंगे स्किल होंगे आपके पास उतने ऑप्शन होंगे, लेकिन किसी बड़ी स्किल को सीखने से पहले उसकी बेसिक बातों पर मास्टरी करना ज़रूरी है। जैसे हेड शेफ बनकर नए नए डिशेज ट्राई करने से पहले आपको सही ढंग से सब्जियां काटना आना तो ज़रूरी है ना। अब सवाल उठता है कि स्किल पर मास्टरी कैसे की जाए, तो इसका जवाब उस काम की प्रैक्टिस करके। आप किसी काम को जितने बार करेंगे आप उसमें उतने ही माहिर होते चले जाएंगे। इसका एक और पहलू यह है कि आप अपनी क्रिएटिव आइडेंटिटी से जुड़े जितने नए नए कामों को खुद करके देखेंगे आप उतने ही नए स्किल सीखते जाएंगे। लेखिका ने भी ऐसे ही एक नई स्किल सीखी थी। एक बार एक लाइटिंग डायरेक्टर ने डांसरों के एग्जिट के समय लाइट बंद करने से मना कर दिया और लेखिका को कहा कि वो खुद कर ले। इस वही है कि लेखिका को एक ऐसा नया आइडिया आया कि उन्होंने बिना लाइट बंद किए भी डांसरों को डांस के साथ ही एंट्री और एग्जिट करने का हुनर सिखा दिया। तो जल्दी से सोचो कि आपके प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए आपको कौन-कौन सी स्किल की ज़रूरत पड़ने वाली है और उनमें से आपके पास कितनी है। अगर कोई ज़रूरी स्किल आपके पास नहीं है तो आप उसे उसके बदले क्या करने वाले हैं, अपने प्रोजेक्ट को कैसे ख़त्म करने वाले हैं।
लकीर के फ़कीर ना बने और अपनी कल्पनाओं से बाहर आए। बड़े से बड़े क्रिएटिव इंसान को भी अपने प्रोजेक्ट के समय कई बार मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कभी किसी को राइटर ब्लॉक मिलता है तो किसी को सही बैलेंस नहीं मिल पाता, तो किसी को वो धन वो धुन नहीं मिल पाती। इन्हीं प्रॉब्लम में से एक और है अपने रोज़मर्रा के रूटीन में फंसना, जिसे लेखिका ने स्टक इन अ रट का नाम दिया है। अपने प्रोजेक्ट का मास्टर प्लान तैयार करते समय हम खुद के लिए एक रास्ता चुनते हैं जिस पर चलकर हम अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे। लेकिन कभी-कभी होता यह है कि हम सब कुछ भी सब कुछ कर भी रहे होते हैं, सब ठीक ढंग से से भी चल रहा होता है, लेकिन फिर भी हमें यह महसूस होता है कि हमारा प्रोजेक्ट प्रोग्रेस नहीं कर रहा। पर ऐसा क्यों होती है क्यों होता है? हो सकता है आपका आइडिया ही सही ना हो, या आपकी टाइमिंग गलत हो, या इस बार लक ने आपका साथ नहीं दिया। ज़्यादातर हम इसलिए फंस जाते हैं क्योंकि हम पुराने स्ट्रेटजी के हिसाब से काम कर रहे होते हैं। हमें अपने प्लान को नए माहौल के हिसाब से तैयार नहीं किया होता है। अगर एक सेल्समैन अपने देखी परखी हुई तकनीक इस्तेमाल कर रहा हो लेकिन अब वो काम नहीं कर रही है, तो हो सकता है कि उसका उसका प्रोडक्ट जिस काम के लिए था अब कस्टमर्स की को उसकी ज़रूरत नहीं है। इसलिए समय के साथ चलना बहुत ज़रूरी है, वरना आप फंस जाएंगे। इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए अपने इमेजिनेशन पावर का इस्तेमाल करें, अपने पुराने बिलीफ सिस्टम को चैलेंज करें और नए आइडियाज़ सोचें। आप जितना सोच सकते हैं उतने आइडियाज़ सोचें, सबको नोट डाउन करें और फिर देखें कि आज के माहौल के हिसाब से कौन सा फिट है। ऐसा करने से आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बढ़ेगी। जैसे लेखिका ने अपने स्टूडेंट्स की इमेजिनेशन पावर देखने के लिए उन्हें एक लड़की के स्टूल के साठ यूज बताने को कहा। शुरू से चार से पाँच यूज तो आ, आम से थे, जैसे बैठने के लिए, उस पर खड़े होने के लिए, लेकिन जैसे जैसे उनकी इमेजिनेशन और आगे बढ़ती गई तो बहुत ही मज़ेदार यूज निकल कर आए, जैसे जिम्नास्टिक करने के लिए, किसी शेर को ट्रेनिंग देने के लिए। तो ऐसे ही आप भी लकीर के फ़कीर न बने और अपनी इमेजिनेशन से कुछ नया सोचते रहें, फिर शायद आप कहीं फंसी फिर शायद आप कहीं फंसे ही ना। अध्याय नंबर पाँच, अपने फेलियर से सीखें कि आप क्या कर सकते हैं और जो नहीं कर सकते उन्हें भूल जाए। एक बढ़िया प्लानिंग, एक अच्छा बेस और गुड लक, इन सबके होते हुए भी कई बार हमारा प्रोजेक्ट फ्लॉप हो सकता है, पर इससे घबराने की, की या निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फेलियर भी प्रोडक्टिव हो सकते हैं। अगर आपका फेलियर प्राइवेट है, यानी आपके कुछ किया है और उसके रिलीज़ होने से पहले ही वो प्रोजेक्ट फेल हो गया, तो वो पर, वो प्राइवेट फेलियर है, यानी इसके बारे में सिर्फ आपको ही पता है। ऐसे फेलियर आपको बहुत कुछ सिखा जाते हैं और साथ में आपको दर्द भी कम होता है। जैसे आपका फ्लॉप आइडिया या आपकी लिखी तीन हज़ार वर्ड्स का आर्टिकल जिसमें बस तीन ही अच्छे सेंटेंस हो, पब्लिक फेलियर में दर्द थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि इसके बारे में पूरी दुनिया जानती है, लेकिन जितना बड़ा दर्द उतनी बड़ी सीख। अक्सर पब्लिक फेलियर हमें फिर से कुछ नया करने का रास्ता दिखाते हैं, बल्कि फेलियर से हमें अपनी कमियों का पता चलता है। कभी कभी तो पब्लिक फेलियर हमें ऐसी गलती दिखा देती है जिन्हें हम कब से नज़रअंदाज करते आए हों। जैसे शिकागो में अपने शो मूविंग आउट का प्रीव्यू रिलीज करते समय लेखक को पता था कि इसमें अभी कुछ कमियां हैं, पर उन्होंने ये सोचकर नज़रअंदाज कर दी कि दर्शकों का ध्यान उस पर नहीं जाएगा, लेकिन ऐसा ही हुआ नहीं। क्रिटिक ने जमकर उसके शो का मजाक बनाया। लेखिका को इसे इसे सीख मिली, चाहे कमी कितनी भी छोटी हो उसे नज़रअंदाज करना खतरनाक हो सकता है। उन्होंने अपने पूरे शो को रिव्यू किया और फिर वो शो इतना हिट हुआ कि उन्हें उसके लिए टोनी अवार्ड भी मिला। इसलिए फेलियर भी ज़रूरी है ताकि आप अपना स्किल सेट बढ़ा सकें और अपनी कमियों पर काम कर सकें। फेलियर को निराशा की नज़रों से ना देखें, ये ना सोचें कि आपसे क्या नहीं हुआ, ये सोचें कि अब आप क्या कर सकते हैं। फेल सब होते हैं, लेकिन जो फेलियर से सीखते हैं वो वही सक्सेसफुल होते हैं। कुल मिलाकर टैलेंट और टेक्निकल स्किल ज़रूरी है, लेकिन केवल इनसे ही आप एक सक्सेसफुल आर्टिस्ट नहीं बन सकते। अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो सबसे पहले खुद को पहचानें, हार्ड वर्क करें और अपने काम को अपनी आदतों में शामिल कर लें। क्या करें? कल की थोड़ी तैयारी आज ही कर लें। अपने काम खत्म ख़त्म करने के बाद आप अपने नेक्स्ट आइडिया के नोट कल के लिए बनाकर रखें। अगले दिन उठते ही आप उस नोट को पढ़ें। इस तरह से आप आज के काम को कल के काम से जोड़ पाएंगे। अपने रोल मॉडल से सीखें। किसी भी फील्ड में जाने से पहले आप अपने रोल मॉडल काम की बारीकी से देखें और उनके स्किल्स को सीखें। जैसे अगर आप एक राइटर हैं तो अपना पसंदीदा आर्टिकल पढ़ें और उसमें से वो वर्ड सिलेक्शन और सेंटेंस बनाना सीखें।